स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर, जिसका नाम है Saurav Classes। आज मैं मध्यकालीन भारतीय इतिहास के अध्ययन के स्रोत के रूप में यात्रियों के वृत्तांत में महत्व पर प्रकाश डाले विषय लेकर उपस्थित हुआ हूँ, जिसे हम इंग्लिश में ट्रैवलर्स अकाउंट भी कहते हैं। ठीक है, तो चलिए आज शुरू करते हैं। मध्ययुगीन इतिहास को जानने के लिए विभिन्न स्रोत उपलब्ध हैं। सातवीं शताब्दी तक भारतीय ग्रंथों में ऐतिहासिकता का अभाव था। कालक्रम वस्तुस्थिति के नितांत सत्यों के परिप्रेक्ष्य में साम्राज्य की विविध घटनाओं का वैज्ञानिक ढंग से विश्लेषण, वर्णन भारत में इस्लाम धर्म के आगमन के साथ ही काल क्रमानुसार ऐतिहासिक तथ्यों का भी सूत्रपात हुआ। अभिलेखन स्रोत मध्यकालीन युग की अपेक्षा पूर्व मुस्लिम काल के लिए अधिक महत्वपूर्ण एवं मूल्यवान है। विदेशी यात्रियों के वृत्तांत भी भारतीय इतिहास को जानने के प्रमाणिक विश्वसनीय स्रोत हैं। विदेशी यात्रियों के तटस्थ भाव एवं बौद्धिक विश्लेषणात्मक दृष्टिकोण से भारतीय समाज की सामाजिक वास्तविकता की अभिव्यक्त किया है। इस काल के कुछ ऐसे विदेशियों के यात्रा लेख हैं जिन्होंने भारत की यात्रा की। ये उन दिनों के राजनीतिक घटनाक्रमों एवं सामाजिक सांस्कृतिक इतिहास पर प्रकाश डालते हैं। इब्न बतूता आरंभिक यात्रियों में प्रमुख है। वह मोरक्को से आया, अरब उद्यमी था। उसने जीवन पर्यंत विश्व भ्रमण के उद्देश्य से 1325 ईस्वी में अपने गृह त्याग किया और उत्तरी अफ्रीका तथा अरबी के प्रायद्वीप के देशों का भ्रमण करने के बाद 1333 ईस्वी में सिंध पहुँचा। वहाँ से चलकर वह दिल्ली पहुँचा, जहाँ मोहम्मद बिन तुगलक ने उसे संरक्षण दिया और दिल्ली का काजी नियुक्त किया। वह करीब आठ वर्षों तक इस पद पर बना रहा। इब्न बतूता ने अरबी में किताब रहला नामक अपनी यात्रा विवरण लिखा, जिसका एक भाग दिल्ली में और एक भाग मथुरा में उसके भारतीय जीवन के अपने अनुभव से संबद्ध है। उसकी पुस्तक मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल के इतिहास का प्राथमिक स्रोत है। यह उसके समय की सामाजिक राजनीतिक दशा पर प्रकाश डालती है। किताब रहला तुगलक काल में हिंदुस्तान के लोगों के जीवन और स्थितियों पर किसी विदेशी द्वारा लिखी गई बहुमूल्य पुस्तक है। अब्दुल रज्जाक एक फारसी विद्वान था। वह खुरासान के सुल्तान शाहरुख का काजी था। उसे राजदूत के रूप में विजयनगर भेजा गया लगभग चौदह सौ बयालीस तैतालीस में। वह लगभग दो वर्षों तक यहाँ ठहरा। अब्दुल रज्जाक ने साहित्यिक पेशे में अपना समय बिताया। उसने मतलौम सादोई व मजलौम बहराई नामक ग्रंथ लिखा।
जो उसके साहित्यिक योगदानों में एक है। पहले खंड में उसने अन्य बातों के अतिरिक्त भारत पर तैमूर के आक्रमण का विवरण दिया। दूसरे खंड में वह खुरासान के सुल्तान शाहरुख से लेकर हसन मिर्ज़ा तक के तैमूर वंशीय इतिहास का वर्णन करता है। इसी खंड में वह विजयनगर दरबार में जाने, वहाँ से आने और दरबार के क्रियाकलापों, सम्राट और उसके दरबारियों के व्यक्तिगत जीवन शैली तथा व्यापक तौर पर दक्कन के लोगों की सामाजिक सांस्कृतिक दशा का विस्तृत विवरण देता है। उसका यात्रा विवरण विजयनगर राज्य की सांस्कृतिक उपलब्धियों के इतिहास का एक प्राथमिक स्रोत है। कुछ अन्य यूरोपीय यात्री जिन्होंने मध्यकाल में भारत की यात्रा की थी, ने भी अपने यात्रा विवरण में भारत और यहाँ के लोगों के बारे में उपयोगी जानकारी दी है। उनमें Marco Polo, Niccolo Conti, Eduardo Barbosa एवं डोमिंगो पईस उल्लेखनीय है। मार्को पोलो वेनिस का मूल निवासी था। मार्को पोलो ने अपने विश्व भ्रमण के दौरान अंडमान द्वीप समूहों का भ्रमण किया और भारत के पूर्वी और पश्चिमी तटों के किनारे किनारे भ्रमण किया। अपनी यात्रा के दौरान प्राकृतिक इतिहास और समृद्ध कृषि एवं औद्योगिक उत्पादों जो भारत और यूरोप के बीच व्यापार की महत्वपूर्ण वस्तुएँ बन सकते थे, से अपने को अवगत कराने का प्रयास किया। अपने यात्रा विवरण में मार्को पोलो भारतीय तटों पर हो रहे तीव्र समुद्री व्यापार और वाणिज्य के बारे में बताता है। वह आम जनता के जीवन और दशा का वर्णन करता है एवं उनकी पोशाक, आहार, आचार व्यवहार और सामाजिक रिवाजों का वर्णन करता है। वेनिस निवासी निकोली काउंटू, निकोली कॉन्टी ने मालाबार के किनारे किनारे भ्रमण किया और 1420 ईस्वी में दक्कन के भीतर भी आया। उसके यात्रा विवरण विजयनगर के दरबार की कुछ झलकियाँ देता है और मोटे तौर पर दक्षिण भारत की सामाजिक आर्थिक दशा पर प्रकाश डालता है। इसी प्रकार दक्षिण भारत के बारे में 1500 से लेकर 1516 के दौरान कोचीन में पुर्तगाली अधिकारी एडवर्डो बारबोसा का वर्णन भौगोलिक और नृजातीय अध्ययन के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण है। एक अन्य पुर्तगाली यात्री डोमिंगो पाइस, जो 16वीं सदी के दौरान विजयनगर में था, का वर्णन भी उतना ही महत्वपूर्ण है। बहुत पहले से ही भारत पश्चिम में एक महान सो, सोना, मसाले और कपड़े में समृद्ध देश के रूप में ज्ञात था। मध्यकाल में उत्तरी स्थल मार्गों से लाई गई भारतीय वस्तुओं का तत्कालीन मुख्य बाज़ार कंस्टेंटिनोपल यूरोपीय व्यापारियों का मुख्य आकर्षण केंद्र था। उनमें मिस्र के व्यापारी पंद्रहवीं सदी के पूर्वार्ध में मिस्र के ज़रिए होने वाले भारतीय व्यापार पर निर्बाध एकाधिकार रखते थे। वे भारतीय और अरबी व्यापारी जो भारतीय वस्तुओं का अरब सागर के पार मिस्र भेजते थे, के सहयोग से काम करते थे। कॉन्स्टेंटिनोपल पर तुर्की कब्जा एवं बाद में मिस्र समेत उत्तरी अफ्रीका पर ऑटोमन आधिपत्य के प्रसार के कारण भारत और यूरोप के व्यापारिक संबंधों पर गहरा आघात लगा। हेनरी the navigator के नेतृत्व में पुर्तगाल पहला यूरोपीय देश था जिसने भारत के साथ सीधा व्यापार आरंभ करने का दायित्व संभाला। वास्को डिगामा द्वारा केप ऑफ़ गुड होप होकर भारत को जाने वाली समुद्र मार्ग की खोज के बाद एक सदी से भी अधिक समय तक पुर्तगालियों ने पूर्वी व्यापार पर एकाधिकार बनाए रखा। इसके बाद डच, फ्रांसीसी और अंग्रेज़ व्यापारियों ने चुनौती दी। समुद्री मार्ग द्वारा भारत और यूरोप के संपर्कों के पुनः स्थापित होने से इस उपमहाद्वीप के दरवाजे व्यापारियों, ईसाई मिशनरियों, यात्रियों और उद्यमों के लिए, उद्यमियों के लिए खुल गए। शाही मुगलों के शासनकाल में भारत आए यूरोपीय की संख्या का मोटी मोटी मोटा मोटी अनुमान लगाना भी असंभव है। सत्रहवीं सदी में देश के बहुत बड़े भूभाग पर मुगल सत्ता सुदृढ़ थी, जबकि बाह्य परिधीय भूभागों पर स्थानीय राजाओं का शासन था, जिनमें से अधिकांश प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से मुगल सत्ता की अधीनता स्वीकार करते थे। शाही मुगल अपने धन पराक्रम एवं रजोचित गुणों के लिए विख्यात थे। वे विदेशियों के प्रति उदार भाव रखते थे और ईसाई मिशनरियों को शांतिपूर्वक अपने धर्म के प्रचार की पूर्ण स्वतंत्रता देते थे। यह कोई आश्चर्य नहीं कि इनमें से कई यूरोपियों ने डायरी और सफरनामा यूरोप में अपने मित्रों और सगे संबंधियों को लिखे पत्रों, सरकारी कागजात और अपने व्यापार के बही खाते, धार्मिक अथवा राजनीतिक गतिविधियों और ऐसे मिशनों के मिशनों के बारे में मुगल सम्राटों, उनके गवर्नरों और अन्य स्थानीय शासकों को भेजी रिपोर्ट के रूप में शाही मुगलों के देश में अपने अवलोकनों और अनुभवों का बहुमूल्य बहुमूल्य विवरण लिख छोड़ा है। इनका ऐतिहासिक महत्व लेखकों के उद्देश्य और बौद्धिक स्तर पर निर्भर करते हुए दस्तावेज़ दर दस्तावेज़ भिन्न भिन्न है। कुछ दस्तावेजों में तो केवल सड़क छाप गप्पे हैं अथवा तथ्यों का सुविचारित विरूपण है, जबकि अन्य कई भारत और इसके निवासियों के प्रति लेखकों के जातीय, धार्मिक एवं राष्ट्रीय पूर्वाग्रहों को प्रतिबिंबित करते हैं। फिर भी पूरे का एक साथ लेना पर ये विवरण अनोखी श्रेणी के प्राथमिक स्रोत हैं, जो मुगल काल के समकालीन इतिहास पर प्रकाश डालते हैं। धार्मिक और आध्यात्मिक बातों में रुचि रखने के कारण अकबर ईसाई धर्म प्रचारकों के संपर्क में आया। उसके आमंत्रण पर गोवा के पुर्तगाली अधिवास के तीन जेसुइट मिशन 1580 से 1605 के बीच शाही दरबार में आए और अपने धर्म के सिद्धांतों और आचारों को बताने के लिए वे वहाँ लंबे समय तक राजकीय अतिथि के रूप में रहे। अन्य लोगों के अतिरिक्त father Anthony Monserrate, father Jerome Xavier के फादर इमैनुअल पिनहीरो इस मिशन के सदस्य थे। ये जेसुइट जहांगीर के दरबार में भी सम्मान और सत्कार पाते थे। अत्यंत पूर्वाग्रह से ग्रसित होने के बावजूद उनकी रिपोर्ट मुगल काल के आधुनिक इतिहास लेखकों के लिए बहुमूल्य है। मुगल काल में भारत पहुँचने वाला पहला ज्ञात अंग्रेज़ फादर थॉमस स्टीवंस था, जो गोवा में सोसाइटी ऑफ़ जीसस का सदस्य बन गया। राल्फ फिच, फतेहपुर सिकरी और आगरा आने वाला पहला अंग्रेज़ व्यापारी था। कैप्टन हॉकिंस मुगल दरबार में हाजिर होने वाला पहला अंग्रेज़ था। जहांगीर के दरबार में हाजिर होने वाला दूसरा उल्लेखनीय अंग्रेज़ व्यापारी पॉल कैनिंग था, जो 1612 ईस्वी में आगरा पहुँचा। विलियम एडवर्ड्स मुगल सम्राट के नाम जेम्स का एक और पत्र पाया। यद्यपि जहांगीर के दरबार में पहुँचने वाला सर्वाधिक प्रसिद्ध अंग्रेज़ एजेंट सर टॉमस रो था। इसके अतिरिक्त सर एडवर्ड टेरी भी भारत पहुँचे थे। इन सभी विदेशियों ने तत्कालीन शासक जहांगीर के समय की सामाजिक सांस्कृतिक इतिहास के विषय में काफ़ी वर्णन किया है। अंततः कंक्लूजन या निष्कर्ष को देखेंगे। इस प्रकार हम उपरोक्त अध्ययनों के आधार पर इस निष्कर्ष पर पहुँचते हैं कि मध्यकालीन भारतीय इतिहास को जानने के स्रोत के रूप में विदेशी यात्रियों के विवरण काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। इन विदेशी व्यापारियों, उद्यमियों, ईसाई मिशनरियों आदि के भारत आगमन एवं भारत में उनके अनुभवों का वर्णन उन्होंने अपनी पुस्तकों, पत्रों, दस्तावेजों आदि में संकलित किया। यद्यपि यह वर्णन पूर्वाग्रह की भावना से भी ग्रसित होती थी, परंतु इसके बावजूद इसकी महत्वता कभी कम नहीं होती। भारतीय इतिहास को जानने, विशेषकर मध्यकालीन इतिहास को जानने के लिए इन स्रोतों की काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका है। तो आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।